ओम शांति। सभी को नव वर्ष मुबारक हो। आप सभी अवश्य ही इस नए वर्ष में नई उमंगों के साथ, नए लक्ष्य के साथ और बहुत दृढ़ता के साथ आगे बढ़ने का संकल्प कर रहे होंगे। ये संकल्प हमें करना ही है। संसार में तो लोग थोड़ी बहुत देर एक दूसरे को बधाई दे के पूरा कर देते हैं, लेकिन हम सब जो इस संसार की जिम्मेदार आत्माएँ हैं, जो भगवान के राइट हैंड हैं, उसके सच्चे साथी हैं, उसने जिनको अपने कार्य की पूर्ण जिम्मेदारी दी है, विश्व परिवर्तन का कार्य, सभी को दुख अशांति से मुक्त करने का कार्य, सभी को माया के चंगुल से, काम क्रोध लोभ मोह अहंकार के फंदे से छुड़ाने का महान कार्य और इस धरा पर दैवी स्वराज्य स्थापना का महान कार्य दिया है, उनके लिए ये समय बहुत मूल्यवान है। यूँ तो दिन बीतते जाते हैं, वर्ष बीतते जा रहे हैं, समय बीत रहा है, परंतु जो मनुष्य अपने हर पल को सुख में और वाइब्रेशंस देने वाला बना लेते हैं, उनका विशेष महत्व होता है। तो हम सभी पहले तो पास्ट को भूलें, जो कुछ भी हुआ उसकी छाया हमारे मानस पटल पे न रहे। कुछ चीज़ें घटित हो जाती हैं, हम उन्हें भूल जाते हैं, परंतु उनका सूक्ष्म प्रभाव दिमाग पर छाया रहता है, जो खुश नहीं रहने देता, जो डाउन करता है, किसी को डिप्रेस करता है, किसी को और कुछ निगेटिविटी देता है। लेकिन हम अच्छे स्वमान के अभ्यास से, ज्ञान चिंतन से उन सबको समाप्त करें, डिलीट कर दें। और दूसरी बात, पास्ट में जो अच्छी घटनाएँ हुई हों उन्हें रिवाइज करें अपने मन में, उनसे कुछ अच्छी प्रेरणाएँ लेकर आगे बढ़ना है। कुछ ऐसी चीज़ भी हुई होंगी जो हमें बहुत कुछ सिखा कर गई, उनसे सीखना है। चुनौतियों को भी चुनौती देनी है। हम तुमसे अधिक पावरफुल हैं, आओ हम तुम्हें सदा के लिए समाप्त कर देंगे। हमारे साथ स्वयं भगवान है, हम स्वयं भी विघ्न विनाशक हैं, वरदानों में पलने वाली आत्माएँ हैं। तो ये नया वर्ष संसार के लिए भी कुछ विशेष निगेटिविटी लेकर आ रहा है। डिप्रेशन का बढ़ता प्रकोप और ज़्यादा बढ़ता हुआ दिखाई देगा। भूकंपों की भी स्थिति तीव्र हो सकती है और गृह युद्ध की ओर भी हमारे कुछ कदम आगे बढ़ जाएँगे।
तो हमें सभी को अपने पुरुषार्थ की एक सुंदर प्लानिंग कर लेनी है। प्लानिंग का लक्ष्य हमें संपूर्ण कर्मातीत होना और दूसरा संसार को मदद करना, देना। वरदानी स्वरूप से वाइब्रेशंस देकर सभी को राहत पहुंचाना होगा। किसी को साक्षात्कार मूर्त बनकर साक्षात्कार कराना होगा। किसी को दृष्टि देकर दूसरों के कष्ट हरना होगा। किसी को वाइब्रेशंस देकर दूसरों को सुख चैन देना होगा। हम संपूर्ण प्योरिटी को अपना लक्ष्य बना लें। श्रेष्ठ स्वमान, श्रेष्ठ स्मृतियों में रहकर अपनी स्थिति को बहुत ही समर्थवान बनाएं। योग का हमारा चार्ट बहुत अच्छा होना चाहिए, पूर्ण संतुष्टि हो। अगर हम संकल्प कर लें कि हमें अमृत वेले रोज बहुत अधिक एंजॉय करना है, बाबा से शक्तियाँ लेनी हैं, दृष्टि लेनी है, वरदान लेने हैं और संसार को दृष्टि देनी है रोज सवेरे, तो बहुत उत्तम होगा। प्योरिटी में जो कमी रह गई हो उसको पूर्ण कर लें। पानी चार्ज करके पिएं, सोते और उठते विशेष मैं परम पवित्र आत्मा हूँ, इस संकल्प के द्वारा। और कुछ श्रेष्ठ स्मृतियाँ अपने अंदर रख लें, जैसे मैं विश्व कल्याणकारी हूँ, मैं मोस्ट पावरफुल हूँ, मैं एक महान आत्मा हूँ, मैं कल्प वृक्ष का आधार हूँ, मैं राज ऋषि हूँ, मैं इष्ट देवी हूँ, मैं जहान का नूर हूँ। स्मृति घर जाने की विशेष, अपने देव स्वरूप की स्मृति विशेष, अपने परम पवित्र स्वरूप की स्मृति विशेष, अपने फरिश्ते स्वरूप की स्मृति विशेष। इनसे हमारी स्थिति श्रेष्ठ होगी। तो आओ हम नए वर्ष को एंजॉय करें, भगवान के साथ इस वर्ष को बिताएं। लोगों को तो किसी को भी इसका पता नहीं है, भगवान के साथ रहकर इस वर्ष को बिताएं। सबको पवित्र वाइब्रेशंस देते हुए सुंदर समय को बिताएं। ओम शांति।